नमस्कार मैं हूं विरेज सिंग आईटी आई के टाक्सों में आपका स्वगत करता हूं ये न्यूज है राजस्थान के राजस्थान के प्राइवेट आईटी आई को बहुत सारी आईटी आई ने जो है तो बैंक गारंटी नहीं जमा की ठीक है न बैंक गारंटी नहीं जमा करने के कारण उनका पोटल पे नाम नहीं खुल रहा है है न इसके पीछे क्या कारण है जबकि बहुत सारी जो है तो इस्टेट गवर्मेंट ने जो है तो इसको टाइम दिया था कि भीया आप लोगों का बैंक गारंटी जमा करिए, लेकिन अब ITI वाले ही हैं, है ना, नेतागीरी और बहुत सारे लोगों के चक्र में बिचारे, कई ITI वाले जो अच्छे ITI वाले हैं, वो भी कुछ आगे, कुछ तो लोगों ने जमा कर दिया, किसे को टेंसर नहीं, मेरे क दो तीन दिन से कई पराइवेट ITI वाले फोन करके बोले कि सर हमने नहीं जमा कर पाया, चुकि एसोसियेशन और बाकी वो होता है कि आप भीया जमाना करिए, आप जमाना करिए, हम जो है तो वो करके, इन से कहके, फलाना से कहके, हम जो है तो ये सारी चीजे करवा देंगे नहीं होगा तो हम कोर्ट में चले जाएंगे, कोर्ट से करवाएंगे चलिए कोर्ट ने चलो मान के चलो के decision दे भी दिया उनको तो अब कभ decision देगा साद 21 तारिक date लगी थी 22 तारिक से कई लोग कह रहे हैं कि 8 तारिक के date लगी है और कुछ ITI के प्रवंदक बोले कि सर्वो कुछ लोग गए थे वहां से कापी निकाल कर ले आए हैं और ले आ करके राजस्तान के जो State Director है उनको दे रहे हैं तो वो खुल जाएगा लेकिन सवाल मेरा इन सब चीजों पर नहीं है सवाल बेसिक चीजें जो हैं अगर मान के चलिए कि आप ITI चला रहे हैं पता नहीं लोग निगेटीव समझेंगे इसको की निगेटीव निउज दिखा रहा है जब अच्छे निउज होती है तो यह अच्छी निउज है यह निगेटीव निउज नहीं है जो सोच रहे हैं वो निगेटिव है कि आप सोची कि आप इधना बड़ा इंफरस्ट्रक्चर चला रहे हैं आइटियाई चला रहे हैं तो आपकी आइटियाई की जो नियम कानून है उसको तो मानना पड़ेगा ना ये तो अभेलना हुआ ना कि अगर वो लोग बैंक गारेंटी दो जगह मागी जाती है यूपी में भी मागी जाती है और राजस्तान में साध विहार में भी मागी जाती है कम मागी जाती है वोँ साथ 15-19,000 है कोर्स का यहां 50,000 रुपाय करके है और यहां दोनों में तो अगर मान के चलिए कि अगर सरकार मांग रही है तो आपको देना चाहिए अगर आप यह चीजें नहीं दे रहें तो फिर आपको OBC के जो फीस मिलती है वो मागने का क्या हक है फिर आपको प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना चलाने का क्या हक है फिर आपको ITI चलाने क क्या हक है मैं सवाल वो कर रहा हूं उन लोगों से कि देखिए गवर्मेंट को नियम कानून को तो मानना पड़ेगा न अब यह नहीं है कि गवर्मेंट आपके ही नियम कानून को मानें आप कहें आप अंदोलन करें आप मंत्री से कहलवाएं आप जिस से कहलवाते रहें आप तो आपकी बात गुवर्मेंट माने और गुवर्मेंट के जो नियम है नियम तो सब के एक बराबर के लिए होता है किसी विसेश के लिए तो उसने मागा नहीं और ये पहले जमा किये हुए थे है ना अब इसमें बैचारे मैं तो उनको बोल रहा हूं कि जो अच्छी आईटी बहुत सारी चीजें मांग रही तो आप अच्छी आईटी आई हो तो आपको देना पड़ेगा ना ये मांग तो गलत है ऐसी मांग होनी ही नहीं चाहिए बलकि जिन्नों ने कोड में गए है इन सब चीजों को लेकर के उनके उपर कारवाई होनी चाहिए मैं तो इसमें स्ट ट्रेनिंग दे रहे होंगे जब एक आईटी आई वाला जो गौर्मेंट की चीज है उसको नहीं दे रहा है तो ट्रेनिंग क्या दे रहे होंगे इसका मतलब है कि लड़कों ये ले रहे हैं और आती ए ऐसी सिकायते बहुत सारी सिकायते आई हैं सबूत है मारे पास इन सब जो को ले करके, तो जो अच्छे ITI हैं, उनको कह रहा हूँ, नेताओं को सबसे पहले नेताओं को छोड़े हो, अगर आप नेताओं के चक्कर में चलोगे, तो ये अपना 2-4-10 लोग हैं, वो अपना करवा लेंगे, किसी ना किसी तरह से पहुंचो करके, लेकिन मरो गए आप लोग, है ना, चलो ठीक है, आज आपने ये कर लिया, कोट ने आपको कह दिया कि हाँ भाए आजमा करना, कल आप वही लोग जो है, तो आप से 6 महीने के एक साल का किरायनामा माँग लेंगे, स्टाप का डिटेल माँग लेंगे, स्टूडेंट के अटेंडेंस माँग सारी चीजे मांग लेंगे और आपके यहां आ जाएंगे तो क्या करोगे आप किसी डाक्टर को अगर यह बताना हो कि हमको इस मरीज को बताना ही है भाईया तेरों को खासी सर्दी जुखाम है तो वो जाच करेगा तो जाच में कुछ नो कुछ तो पाएगा ही, कह देगा किसका बाथरूम पीला है, तो इसकी तवियत खराब है, तो मेरा जो कहने है, अगर पाजिटिव लोगे, तो वहतर है, निगेटिव लोगे, तो आपके लिए है, मेरे लिए नहीं है, आप तियाई आपकी है, और यह हो हाई लिखाई का भी एक असर होता है, क्यों कैसे समझे, जब भी मैं निगेटिव निगेटिव निउज दिखाता हूँ, तो उसके पीछे बहुत बड़ा कारण रहता है, जो मैं नहीं बता देता हूँ, इसके लिए स्टेट डारेक्टर काई बार काई बार डीजी टी कहती कि सर आपको निउज जो सूत्रिक देते हैं, कि सर निउज दिया जाता है, आप भला करते तो सब तयारी कर लेते हैं, ये सब चीजें आपको नहीं करनी चाहिए, तो मैं अभी ये बता रहा हूँ आप लोगों को, कि आप लोग ये कोट का केस कर लीजे, आप ये लगा लेकिन क्या कोट विजली का बिल मागेगा है, आपको लोड के हिसाब से तो दे पाओगे, फिर कोट कहेगा कि ये क्या करें, जाच करो इन इटी आई की, इस्टूडेंट कहां है, वो जाच करिये, अटेंडेंस कहां है, जाच करिये, मसीनरी कहां है, जाच करिये, किस जगह कर ये पूरा तो कहां पाओगे आप fire safety मागेंगे कहां पाओगे BCC कहां पाओगे मैं तो सबके बारे में जानता हूँ सबकी जनम कुंडली हमारे पास है ना तो अगर मैं आपको बता रहा हूँ आपको awareness कर रहा हूँ तो आप इसको negative मानिये ये आपका call है लेकिन मैं जो होने वाला है वो चीज बता रहा हूँ आप किसी government के decision को सीधे सीधे challenge कर रहे हो state director ने मान लिया कि चलो ठीक है कोट है वो तो हम कोट को वो मानेंगे ठीक है लेकिन हमारे पास तो बहुत सारे रस्ते हैं वो ऐसे बोला कि अगर किसी मरीज को डाक्टर को ये बताना हो कि भाईय में तरे से को ये बता के रहूँगा तो वो बता के रहेगा चाहे जितना कुछ करवाल हुआ रिपोर्ट तो दे ही देगा तो आप जाए फिर हर बार जाए एक दिन इस ते वो कह देगा कोट के देगा कि यार ऐसा करो पूरी आइटी आई की जाच करो तो उसके चक्कर में कुछ लोगों के चक्कर में कुछ लोगों के अस्तित करो और मैंने बोला कि यार ये जो लोग हैं इनका क्या बेस है ये अपने यहां के डेट तो कूछ बड़वा नहीं पाये कोई स्कालर सिपका भी नहीं कर्वा पाते हैं कुछ भी नहीं कर्वा पाते हैं छिर्फ फोटो खिचवा करके कि हम दिल्ली ओ करके आए यहां हो करके आई आप लोग बात मल लेते से राजस्थान के करीवन 200 आई टी आई के रिपोर्ट हमारे पास आई कि सर इनके यहां आई टी आई लगा करके इतनी चीजे पूछ लीजे आप मतलब मैंने 200 सुपर आई टी आई के नाम मोबाइल नंबर एड्रेस फोटो सही पूछे कि इनसे खिराया नामा पूछ लीजे इनके यहां फेकल्टियों का 5000-6000 रुपए पारें फेकल्टी जो पढ़ा रहे है न वो मेरे को सिकाई करें विट वीडियो सही कि लड़के पढ़ने नहीं आते हैं अब ये मैं दिखाना चालू कर दूं क्या अब मैं ये सब बताना चालू कर दूं क्या आप लोगों को नहीं जिनको नहीं पता है कि आई टी आई से हमने बोला कि आई टी आई एक परिवार है परिवार में आप लोग आपस में मत होना चाहिए मन भेद नहीं होना चाहिए आई नेतागिरी का जंडा उठाने वालों को तो मैं बोल रहा हूं कि अभी हम मैं बताओं कि मेरे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सोला नेताओं की आई टि आई बालों और उनके इस टेक्टर ने वें जाएं कि सर इनके यहां आप आट आई ultाऑई लगा करके डेटा पूछे किनके यहां किस स्थिती में जो है तो आई टि आई चलती है और ये स्कालर सिब्का भी बता रहे हैं कि आप देखें किसको किसको स्कालर से मिली है किसको नहीं मिली है किस देश में स्कालर से मिली है अब बताईए मैं क्या करूँ अब आप सिकायतें आ रही हैं तो सिकायते आ रही तो न्यूज तुम्हें दबाँ नई सकता OUR और फ्यूं दबाँ मैं अब मैं इस पर जो है तो Auch अगर खेoir में लगा वत कोई यह कर रही है कर रहेए और घाने करें आप दूद्ध का नहीं है ऑगर फ्रद्ट कर कर रहे हैं अब्यालत करी तो पहले आप साबित करो अपने आपको, अब आप सभी दय नहीं करोगे ना, अब आप बताइए कि अगर आपका बच्चा किसी स्कूल में पढ़ने जाता, वहां क्लास ना लगे, वहां टीचर ना रहें, तो आप लोग तो तोड़ फोड़ कर दिये होते, तो ऐसे दूसरे क बच्चा आपके यहां पढ़ने आता है, तो क्या हो रहा है, अगर कुछ मान के चलिए कि ऐसे लोग है संचालक जिनके बच्चों को स्कालर सिव मिलती होगी, अगर वो ना मिले स्कालर सिव, तो क्या कर देओगे आप लोग, इस्कूल वाले में अगर मान के चलो कि भिजली का बिल ना रहे, इस्काब ना रहे, तो आप क्या कर देते हैं, तो ऐसे सोचिए ना, अब ये ठीक है, हमको गाली दीजिए, परियाप्त गाली दीजिए, परियाप्त कहिए कि इसको ग्रूप से लात मार के निकालो, इसको यहां से निकालो, मेरे को ग्रूप, संगठन, एस association की जरूरत है क्या किसी मीडिया को किसी पत्रकार की जरूरत है क्या 30 साल का experience है 2012 से लेकर के 17 तक का QCI की ऐसी कोई फाइल नहीं है किसी ITI की वो मेरे पास नहों जिस दिन कहिए तो उस दिन भाई साइब मैं सब के जो है तो पाइंट उतार दू की चड़ी में किते छेंद हैं और किस कलर की चड़ी पहनते हैं मैं तो आया हूँ awareness के लिए आप देखिए 2-3 दिन से मैं क्या news दिखा रहा हूं मैं news दिखा रहा हूं अपने ITI की जो हमारी ranking थी उसको मैं धड़ाम से नीचे गिरा दिया क्यों गिरा दिया जरूरी है कि ITI वाले जो shifting है affiliation है नाम है यह सब कुछ जानना awareness जानना बहुत जरूरी है तब ही तो अच्छी ITI बचेगी और ITI जब बचेगी तब student आएंगे तब DGT रहेगी तब state रहेगा तो अगर आपको नहीं सुधरना है तो उसमें कोई मैं क्या कर सकता हूं या कोई और क्या कर सकता है तो जो राजस्थान के ITI बाले हैं निगेटिव लेना है लीजिये ग्रूप से निकालिये माँ भें की गाली दीजिये जित्ता दीजिन देना हो तो दीजिये है ना राजस्थान हमारी भी जनम भूमी है मैं राजपूत ठाकूर हूं मैं चोहन ठाकूर हूं प्रत्विरा सिंग चोहन का बंसज हूं मैं मैं राजस्थान में रहा फिर मेरी मैन पूरी में आई इस्टेट ठीक है ना यूपी के यूपी से फिर हम लोग सीधी जिले में चो तो वो साथ गुर्जर उडजर करके हैं नेता हैं वो बोले कि तू जो है तो ठाकूर नहीं है तू राजपूत नहीं है तो हमने कहा कि अब तेरे को मैं क्या बताऊं कि तू क्या है और हम क्या है आज भी भूंदी में क्या है हमारी हमाएंगे तो ठंडी में तो दिखाएंगे कितने चौहान ठाकुरों के बीच में हम रहे हमारी कितनी वहाँ पे क्या थी ठीक है ना और मैन पूरी में हमारी कितनी है और सीधी में कितनी है हम लोग जो कहना नहीं चाहिए जो हम लोग पृत्वी राज सिंग चौहान के बंसा जाएं हम लोग किसी association किसी उसके किसी उसमें नहीं पड़ते हैं हमारे लिए हमारे माबाब ने सिखाया है पांच बचन दिया है पहली मात्र भूमी जहां जनम लिये हो वहीं बलेदान हो दूसरी गव की रक्षा तीसरी कन्याग माने महिलाओं की रक्षा करना ठीक है ना चौथा नमबर पर ब्रामभण की रक्षा करना और पच्मा हमारा सत्रु जो सरण में आ जाता है उसकी रक्षा करना पांच हमारे पास बचन है शिरोही की तलवार दी जाती है हर चौहानों को और वे बचन दिया जाता है कि आप ये करोगे तो वो आदमी फोन किया कि नहीं भाई साहब हमने नहीं किया है हमको कह रहा था कि तू बिहारी है तू बिहार का दिखाई है बड़ा अफसर दे लिखा था है ना उसको हमारे कुछ है भाई देख लिए थे ठाकूर राजपूतों का समय तो बड़ा बबाल खड़ा हो गया था हमको किसी भी तरह से संजहाना पड़ागविया ये मीडिया है लोग गाली देते रहेंगे है ना ये राजस्थान से हमको धंगी भी मिली थे बताइए ऐसे करके जी इनका कोई वो नहीं है वो हमको कर रहे थे जबकि मैं ये सब कुछ नहीं मानता हूँ मेरे लिए चैनल पे चाहे मुसलमान सबसे जागा मुसलमानों भाईयों का ऐसा कोई मुसलमान लड़की नहीं है ऐसा कोई मुसलमान लड़का नहीं है कि जिसके पास आया हूँ मेरे पास आया हूँ उसका काम न मैंने करवाया हूँ सब मित्रे, मेरे लिए कोई हिंदू, मुस्लिम, सिख, खिसाइन नहीं है, मिरे लिए अच्छा, अच्छा, खराब, खराब, जिसको बुरा लगे न, तो बुरा लगते रहिएगा, जिसको जो करना है, वो करते रहिएगा, लेकिन सच मैं दिखा करके रहूँगा, और एक तो इस देश से मैं बंद करके रखूंगा, 17 लोगों की जो लिस्ट है न 16, 17 की, इन सब पे मैं RTI लगा रहा हूं, और दो जगह RTI लगा रहा हूं, एक तो DGT में RTI लगा रहा हूं, और दूसरा जो है तो हर एक के स्टेट में RTI लगा करके इनके बारे में सारी चीजे नमस्वार, जय इन, जय भारत